Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में फटाफट रिवाइज करेंगे consumer behaviour and marketing communication के यूनिट फाइव के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो कि दो ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे Trade Promotion और Consumer Promotion. तो क्या है Trade Promotion, क्या है Consumer Promotion और कौन-कौन से टेक्निक हैं जिसके थ्रू हम ये Trade Promotion या फिर Consumer Promotion कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Trade Promotion. देखिए ट्रेड मीन्स व्यापार। तो यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है कि जो मैन्युफैक्चरर होते हैं, जो प्रोडक्ट को बना रहे होते हैं, वो अपने होलसेलर और रिटेलर को प्रमोट करते हैं, यानी कि अपने प्रो-, ऐसे प्रमोशन टेक्निक लेके आते हैं जिससे कि उनके होलसेलर और रिटेलर्स जो है उनके प्रोडक्ट्स को अपने शॉप पे रखें और ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूमर्स को बेचें। तो यहाँ पे कंज्यूमर के लिए नहीं प्रमोट किया जाता है, यहाँ पे रिटेलर और होलसेलर के लिए प्रमोशन किया जाता है, तो उसको कहते हैं trade promotion. Is a marketing tactic aimed at retailers by manufacturer. तो ये क्या है, एक तरीके का मार्केटिंग टैक्टिक है, मार्केटिंग टेक्निक है, जिसपे हम रिटेलर पे फोकस करते हैं कि रिटेलर हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा अपने यहाँ पे रखे, क्योंकि अगर रिटेलर आपका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा अपने यहाँ पे रखेगा तो बट ऑब्वियस बात है कि वो कंज्यूमर को ज़्यादा से ज़्यादा बेचेगा। तो यहाँ पे हम Trade Promotion कहते हैं इसे, टू इंक्रीज द डिमांड. तो बट ऑब्वियस बात है Trade Promotion क्यों कर रहे हैं, डिमांड को इंक्रीज करने के लिए। तो trade promotion is a marketing technique aimed at increasing demand for product in retail store. तो रिटेल स्टोर में अपने प्रोडक्ट की डिमांड को बढ़ाने के लिए जो हम प्रमोशन करते हैं रिटेलर्स के फोकस करके, उसको कहते हैं trade promotion. Wholesaler and और retailers are offered special price discount, subsidised और फ्री डिस्प्ले रैंक, रैक और स्टैंड, गिफ्ट्स और अदर इंसेंटिव। तो होलसेलर या रिटेलर जो होते हैं उनको क्या होता है, प्राइस डिस्काउंट दिया जाता है। भाई Trade Promotion करने तो कैसे करोगे आप, प्राइस डिस्काउंट दोगे कि आपका प्रोडक्ट परचेज करेंगे तो उनको डिस्काउंटेड प्राइस में जो है आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा और उनको प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा मिल जाएगा। सब्सिडाइज यानी कि आप जो है उनको छूट के साथ जो है कहीं ना कहीं आप उनको प्रोडक्ट दे रहे हो, फ्री डिस्प्ले दे रहे हो। आप देखते होंगे कि कई सारे रिटेल स्टोर पे एयरटेल का लगा हुआ है या फिर अलग-अलग ब्रांड के जो है बैनर्स लगे होते हैं, पोस्टर लगे होते हैं, होर्डिंग्स लगी होती हैं, उसमें नीचे कहीं पे लिख दिया जाता है दुकानदार का नाम या रिटेल स्टोर का नाम, तो वो दिया जाता है, गिफ्ट्स दिए जाते हैं या फिर सर्टिफिकेट दिया जाता है कि बेस्ट सेलर हो जाता है, इंसेंटिव दिए जाते हैं या फिर कहीं टूर पैकेज भी दे दिया जाता है बहुत सारे स्कीम्स में। तो ये क्या है, Trade Promotion के टेक्निक होते हैं। तो ऑब्जेक्टिव क्या है, अगर बात कर लें कि ऑब्जेक्टिव क्या है Trade Promotion का, तो Trade Promotion का ऑब्जेक्टिव बट ऑब्वियस बात है कि to carry a new product. या सपोज करें कि मार्केटर जो मैन्युफैक्चरर कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करता है तो अपना प्रोडक्ट जो है रिटेल शॉप में रखा जाए, तो इसके लिए क्या करते हैं वो Trade Promotion करते हैं कि अगर आप जो हमारा प्रोडक्ट रखेंगे अपने शॉप पे कंज्यूमर के लिए तो आपको जो है ये स्कीम मिलेगा, प्राइस डिस्काउंट मिलेगा, सब्सिडाइज या फिर जो भी आप प्रमोशन टेक्निक यूज़ कर रहे हो। तो हम नॉर्मली क्या करते हैं कि इसलिए Trade Promotion करते हैं जिससे कि हमारा नया प्रोडक्ट आपकी दुकान पर रखा जाए। रिजुविनेट स्टैग्नेट सेल्स, यानी कि ऐसे सेल्स जो कि रुक गए थे उनको एनर्जाइज करना, यानी कि उनकी सेल्स को और बढ़ाना, ये भी Trade Promotion का जो है मोटिव होता है। की प्रोडक्ट्स वेल स्टॉक्ड, यानी अपने यहाँ पे वेल स्टॉक्ड जो है अपने प्रोडक्ट्स को रखना। अब सपोज करें कि आप किसी रिटेल स्टोर पे जाते हैं, आप कहते हैं कि भैया टाटा सॉल्ट दे दिए, तो टाटा सॉल्ट क्या दुकानदार कहता है कि टाटा सॉल्ट नहीं है, कोई दूसरा सॉल्ट ले लीजिए। तो यानी कि अगर स्टॉक होता तो टाटा सॉल्ट ही लेते, लेकिन उसका स्टॉक नहीं था तो इस केस में आपको जो है दूसरा ब्रांड लेना पड़ता है। आप मैगी लेने चले गए तो आप कहते हो मैगी दे दीजिए, तो मैगी नहीं होता, यप्पी होता है, तो बोलते हैं भैया मैगी नहीं है, यप्पी ले लीजिए। फिर पतंजलि का जो मैगी चाउमीन आता है वो आप नूडल्स ले लीजिए। तो कहीं ना कहीं स्टॉक ना होने की वजह से भी आपका सेल क्या होता है, डिमांड क्या होता है, कम हो जाता है। तो इस वजह से भी Trade Promotion किया जाता है। To gain new wholesaler retailer, और जाहिर सी बात है कि और ज़्यादा से ज़्यादा रिटेलर को अपने साइड अट्रैक्ट करना और ज़्यादा से ज़्यादा होलसेलर को अपने साइड अट्रैक्ट करना, ये भी Trade Promotion का ऑब्जेक्टिव होता है। तो नॉर्मली अगर आप ओवरऑल Trade Promotion देखें तो क्या हो गया कि Trade Promotion में हम होलसेलर और रिटेलर पर फोकस करते हैं, उनके लिए प्रमोशन स्ट्रेटजीज लगाते हैं, उनके लिए जो है प्राइस डिस्काउंट, सब्सिडाइज या फिर फ्री डिस्प्ले या फिर कोई गिफ्ट या इंसेंटिव दे रहे होते हैं, Contest करवाते हैं, जिससे कि वो हमारा प्रोडक्ट अपने यहाँ पे रखें और ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड क्रिएट हो। तो Trade Promotion का ये मेन मोटिव होता है। अब बात कर लें कि Type of Trade Promotion है कि Trade Promotion आप कैसे कर सकते हैं। तो कुछ तो आपने देख ही लिए कि जैसे Price off, प्राइस डिस्काउंट दे रहे हो आप, ठीक है, कि आप अगर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के बीच में मैन्युफैक्चरर से कोई प्रोडक्ट परचेज करते हो तो आपको जो है डिस्काउंट मिलेगा। A straight discount of the list price on each case purchased during a stated time period. हमने कह दिया कि अगर आप इकतीस मार्च से पहले पहले आप इतना प्रोडक्ट परचेज करेंगे तो आपको जो है इतने रुपए की छूट मिलेगी, तो that is price off. Next strategy हो गया Trade Promotion का, that is allowance. Allowance में छूट देना। अब अलाउंस कई तरीके से दिया जा सकता है। An amount offered in return for the retailers agreeing to feature the manufacturers product in some way, यानी कि अगर जो है रिटेलर हमारे प्रोडक्ट को अपने शॉप में शो कर रहा है या फिर आगे फ्रंट में ही लगा दिया जहाँ पे कंज्यूमर खड़ा होता है, या फिर जो है डिस्प्ले जो फ्रंट में शॉप के फ्रंट में ही डिस्प्ले लगा दिया, तो उसके लिए भी क्या होता है कि जो ट्रेड जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो अलाउंस देते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, अलाउंस कहता कहा जाता है। इसी तरीके से एडवर्टाइजिंग अलाउंस होता है। And advertising allowance compensate retailer for advertising the manufacturers product, यानी कि अगर रिटेलर जो है वो मैन्युफैक्चर के प्रोडक्ट को एडवर्टाइज कर रहा होता है तो उसके लिए भी जो है मैन्युफैक्चर क्या होता है, एडवर्टाइजिंग अलाउंस देता है। यानी यहाँ पे मैन्युफैक्चर कहता है कि अगर आप हमारे प्रोडक्ट को अपने यहाँ पे एडवर्टाइज करेंगे तो हम आपको जो है उसके लिए भी अलाउंस देंगे। इसी तरीके से डिस्प्ले अलाउंस भी होता है, यानी कि आप हमारे प्रोडक्ट को अपने यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे। आप देखते होंगे बहुत सारे शॉप पे माउंटेन ड्यू परचेज करें तो वहाँ पे माउंटेन ड्यू का फ्रिज रखा होता है, या फिर माउंटेन ड्यू का स्टैंड रखा होता है, या एयरटेल की छतरी लगी पड़ी है। तो ये क्या है, ये डिस्प्ले है। और डिस्प्ले अलाउंस भी दिया जाता है कि आप हमारे यहाँ पे अपना, हमारे यहाँ हमारे प्रोडक्ट को अपने यहाँ पे डिस्प्ले करें, हम उसके बदले आपको जो है प्रोडक्ट देंगे या फिर जो है डिस्प्ले अलाउंस भी आपको देंगे। तो अलग अलग तरीके से आप जो है Trade Promotion करवा सकते थे, अलाउंस हो गया। इसी तरीके से free goods, offer of extra cases of merchandise to intermediaries who buy a certain quantity, यानी कि अगर आप हमसे एक महीने में दस लाख यूनिट हमारे प्रोडक्ट को परचेज करते हैं तो हम आपको उस पर एक लाख यूनिट एक्स्ट्रा दे देंगे या पचास हज़ार यूनिट एक्स्ट्रा दे देंगे। तो फ्री गुड्स दे रहे हैं आपको, यानी कि इतने अमाउंट करेंगे तो हम उस पर आपको एक्स्ट्रा गुड्स दे देंगे, जिससे कि आपका प्रॉफिट मार्जिन क्या होगा, ज़्यादा होगा। अब भाई आप दस लाख रुपए के पे, पेमेंट करोगे, दस लाख के बदले आपको ग्यारह लाख मिल गया, तो एक लाख आपको एक्स्ट्रा मिल गया, तो अब आपको जो एक लाख और एक्स्ट्रा बेचोगे तो उसका और एक्स्ट्रा प्रॉफिट होगा। तो दैट इज़ फ्री गुड्स। तो इससे रिटेलर्स का फायदा होता है। Contest आप करवा रहे हो कि जो हर महीने में ज़्यादा सेल करेगा हमारे ब्रांड को, हमारे प्रोडक्ट को, तो उसको जो है हम कुछ इनाम देंगे, कुछ प्राइजेस देंगे, या फिर कोई टूर हो सकता है हम जो है आपको टूर बाहर जो है भेज देंगे। तो Contest आप जो है Trade Promotion के लिए करवा सकते हैं। आप देखते होंगे कि बेस्ट सेलर लिखा रहता है रिटेल शॉप पे, आप जाते हो कि best seller in Samsung, best seller for the डिफरेंट ब्रांड, एम आई फ़ोन हो गया, तो अलग अलग Contest होते रहते हैं, तो उसमें आपको सर्टिफिकेट मिल गया, प्राइज़ मिल गया, गिफ्ट मिल गया, कुछ भी हो सकता है। सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, कैसे जो है सेल्स करना है, कैसे अपनी दुकान पे अपनी प्रोडक्ट्स की सेल्स को बढ़ाना है, उसके लिए आप ट्रेनिंग प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करा सकते हैं। तो आप लोगों को रिटेलर से बात करके उनको अपने यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोग्राम पे बुला सकते हैं, तो इससे क्या होगा, आपका Trade Promotion ही होगा। तो सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम कंडक्ट कर सकते हैं। ट्रेड शोज़, बहुत सारे ट्रेड फेयर्स आपने देखे होंगे, जैसे हस्तशिल्प जो है ग्राम में होता रहता है लखनऊ में, तो ये ट्रेड शोज़ होते हैं, ट्रेड फेयर्स होते हैं, तो आप वहाँ पे भी अपने प्रोडक्ट को मैनु जो है मैं वहाँ पे प्रमोट कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट होलसेल और रिटेलर से कांटेक्ट कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए, अपने प्रोडक्ट को अपने यहाँ पे रखने के लिए, डिमांड को इंक्रीज़ करने के लिए। तो ये कुछ Type of Trade Promotion थे जहाँ पे आप अपने होलसेलर और रिटेलर को फोकस करके उनके लिए अलग अलग प्रमोशन टेक्निक अपना के अपने प्रोडक्ट को वहाँ पे रखेंगे, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा उसकी डिमांड कंज्यूमर तक पहुँचे और कंज्यूमर की डिमांड पूरी हो। नेक्स्ट अब आप देखेंगे सैम्पलिंग का भी एक एग्जांपल है यहाँ पे Trade Promotion में कि सैम्पलिंग, आप Sample मतलब कि आप पहले जो है कस्टमर रिटेलर से आप ये नहीं बोलेंगे हमारा पूरा प्रोडक्ट ही खरीदिए, आप कुछ सैम्पल्स अपने यहाँ पे रखिए, अगर कस्टमर को Sample पसंद आता है तो फिर आप और ऑर्डर लीजिएगा, तो Sample भी आप जो है रिटेलर्स को दे सकते हैं। नेक्स्ट है Consumer Promotion. तो Trade Promotion हो गया, Trade Promotion में हम नॉर्मली होलसेल और रिटेलर के ऊपर फोकस करते हैं, उनके लिए प्रमोशन एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, मार्केटिंग टेक्निक लगाते हैं। वहीं पर अब Consumer Promotion, यहाँ पे हम क्या करते हैं, कंज्यूमर को अट्रैक्ट करने के लिए प्रमोशन टेक्निक या मार्केटिंग टेक्निक लगाते हैं, तो क्योंकि कंज्यूमर्स ज़्यादा से ज़्यादा आपका प्रोडक्ट परचेज करे, तो इस तरीके की टेक्निक लगाते हैं। तो टैक्टिक्स और technique design to help a business find new customers और रिवॉर्ड करंट कस्टमर्स। तो यहाँ पे Consumer Promotion का मतलब क्या हो गया कि ऐसे टेक्निक्स, ऐसे मार्केटिंग स्ट्रेटजी जहाँ पे हम नए नए कस्टमर्स को बनाने अपने पास लेके आते हैं और साथ ही साथ जो हमारे करंट कस्टमर्स हैं उनको और ज़्यादा बेनिफिट मिले, तो इस तरीके के प्रमोशन स्कीम्स आप निकालते हैं। Promotion which target the consumers, तो Consumer Promotion में किसको टारगेट करते हैं, कंज्यूमर्स में। Trade Promotion में किसको टारगेट करते थे, रिटेलर्स को, होलसेलर्स को। A marketing technique that is used to entice customers to purchase a product. Entice means क्या होता है, अट्रैक्ट करना। तो मार्केटिंग टेक्निक जहाँ पे हम कस्टमर्स को अट्रैक्ट करते हैं कि वो हमारा प्रोडक्ट परचेज करे, तो वो Consumer Promotion कहलाता है। अब बात कर लें कि कौन-कौन से तरीके हैं जिससे कि आप कंज्यूमर प्रमोशंस कर सकते हैं। तो सबसे पहला Sample, जो कि आपने रिटेलर में भी देखा। तो Sample यानी कि आप जो है एक Sample आप देखते होंगे बहुत सारे रिटेल शॉप में जाते होंगे या फिर बिग बाजार में जा रहे हैं, फिर कोई और दूसरे शोरूम में जा रहे हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि आप एक बार ट्राई करके देखिए, आपको क्या होता है कि आप एक बार ट्राई करके देखिए, अच्छा लगता है तो ठीक, नहीं लगता तो मत लीजिएगा। तो that is Sample, यानी कि offer a free amount of product और सर्विस, तो वो कहलाता है Sample. Sample से आप Consumer Promotion कर सकते हैं। दूसरा है कूपन। कूपन यानी कि आप कोई पे परचेज करने गए तो आपको एक कूपन दिया जाएगा कि अगली बार आप परचेज करने आओगे तो आपको सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा, अगर आप दो हज़ार रुपये का परचेज करोगे तो आपको चार हज़ार रुपये, चार सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। तो अलग अलग टाइप के Coupons, यानी कि उसको सर्टिफिकेट कहते हैं, जो आपको कार्ड दिया जाएगा कि कूपन लेके आएंगे तो आपको मिलेगा। न्यूज़पेपर में आप देखते होंगे कि बहुत सारे Coupons निकलते हैं कि न्यूज़पेपर की कटिंग लेके जाएंगे तो आपको वहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा। तो इस तरीके से भी आप क्या है Consumer Promotion कर सकते हैं।
तो certificate entitling the bearer to a stated saving on the purchase of specific product, तो Coupons कहलाते हैं। कैश Refund ऑफर, यहाँ पे आपको क्या होता है कैश Refund, यानी कि आप प्रोडक्ट परचेज करते हैं, अगर आप विनर होते हैं तो आपको कैश Refund होगा, तो आपको वापस जो है कुछ अमाउंट पैसा मिल जाता है। जैसे कि आप बहुत सारी स्कीम देखते हैं, जैसे कि मैगी में ही स्कीम आता था या फिर सनफीस्ट में स्कीम आया था कि आप पाँच रुपये का दस रुपये का मैगी का पैकेट लेते हैं, उसमें अंदर पैकेट ओपन करेंगे तो वहाँ पर बारकोड होगा, बारकोड का जो भी डिजिट या नंबर होगा उसको आप भेजेंगे तो आपको पेटीएम का बीस रुपये में पेटीएम मिले, में मिलेगा। तो that is cash refund offers. तो इस तरीके से आप प्रमोशन कर सकते हैं। Price Pack, यहाँ पे क्या होता है Price Pack में, a reduced price pack is a single package sold at a reduced price, यानी such as two for the price of one. तो Price Pack यानी कि जहाँ पे दो तीन साथ दो तीन चीज़ें एक साथ बेच के उसमें प्राइस कम कर दिया जाता है, यानी कि दो चीज़ें खरीदोगे तो एक एक्स्ट्रा एक के दाम पे मिलेगा, एक लोगे तो आपको महंगा पड़ेगा, वहीं पे दो लोगे तो एक के दाम पे आपको दो मिल जाएगा, that is price pack. इसी तरीके से बैंडेड पैक होता है। बैंडेड पैक में क्या होता है कि दो रिलेटेड प्रोडक्ट्स जो होते हैं आपस में बांट के उसको हम कम प्राइस में देते हैं। यानी कि अगर आप टूथब्रश और टूथपेस्ट की बात करें तो टूथब्रश और टूथपेस्ट अगर आप अलग अलग परचेज करते हैं तो आपको शायद सौ रुपये पड़ता है, लेकिन टूथपेस्ट और टूथब्रश को हम इकट्ठे एक पैकेट में ही बेच रहे हैं और उसमें हम क्या कहते हैं कि सेवेंटी फाइव में आपको दे दे रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, प्राइस रिडक्शन हो गया, यानी कि Price Pack कहलाता है। तो इस तरीके से भी आप Consumer Promotion कर सकते हैं। तो ये भी क्या हो गया, एक टेक्निक हो गया। इसी तरीके से आप जो है Consumer Promotion में देख सकते हैं Premiums, यानी कि क्या देते हैं, गिफ्ट्स देते हैं। Premium में गिफ्ट्स हो गया। Merchandise offered at a relatively low cost और free as an incentive to purchase a particular product, यानी कि जब आप कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट परचेज करते हो तो उसके बदले आपको जो है कम कॉस्ट में दूसरा प्रोडक्ट दे दिया जाता है या फिर फ्री दे दिया जाता है, तो उसको कहते हैं Premium या फिर gift. A with pack premium accompanies the product inside on the package. कभी कभी आपने देखा होगा कि कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं उसके अंदर ही एक छोटा सा कोई और प्रोडक्ट रहता है जिसको एज ए फ्री गिफ्ट होता है, तो ये Premium कहलाता है। इसी तरीके से फ्रीक्वेंसी प्रोग्राम है। फ्रीक्वेंसी प्रोग्राम यानी कि वो कस्टमर जो ज़्यादा आपके यहाँ से परचेज करते हैं और रेगुलर टाइम इंटरवल पे परचेज करते हैं तो उनके लिए भी आप अलग अलग स्कीम्स दे सकते हैं। Program providing reward related to the consumers frequency and intensity in purchasing the company's product और सर्विस। तो आप कहते हैं ना कि भैया आप हमारे पुराने कस्टमर हैं, अरे आपको ठीक है आपको डिस्काउंट दे देंगे या फिर आपको इतने में लगा देंगे, तो दिस फ्रीक्वेंसी प्रोग्राम। तो वहाँ पर भी आप लगा सकते हैं कि जो आपके पुराने कस्टमर्स हैं उनके लिए ऑफर स्कीम लगा सकते हैं कि कोई Contest लगा दिया फिर कुछ और लगा दिया। फ्री ट्रायल, फ्री ट्रायल आजकल आप देखते होंगे कि बहुत सारे ऑनलाइन में निकलते कि जैसे अमेजोन का हो गया, अमेजोन प्राइम है या फिर अमेजोन म्यूजिक है, तो तीस दिन तक आप फ्री ट्रायल कर सकते हैं, उसके बाद आपसे फिर वो चार्ज करते हैं। तो फ्री ट्रायल भी क्या हो गया, Consumer Promotion. जब आप फ्री ट्रायल दोगे तो कस्टमर्स को यूज़ करेगा, अगर पसंद आया तो उसको जो है पेमेंट करके आगे उसको सक्सेसफुली रन करता है। तो inviting prospective purchases to try the product without cost in the hope that they will buy, यानी कि पहले आप उनको ट्राई करने के लिए ऑफर करते हो, उसके बाद इस होप से करते हो कि आगे चल के वो उसको परचेज करेंगे, तो फ्री ट्रायल। इसी तरीके से प्रोडक्ट वारंटीज़ भी होता है, तो ये भी क्या है Consumer Promotion, यानी कि आप जब दिखा दोगे कि अब भैया इस प्रोडक्ट को परचेज करेंगे तो दस साल की वारंटी मिलेगी, तो क्या होगा कस्टमर बट ऑब्वियसली बात है उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा और उस प्रोडक्ट को परचेज करेगा जिसकी वारंटी या गारंटी ज़्यादा होगी। बट ऑब्वियसली बात है भाई एक साल वारंटी मिल रही है और कहीं पर दस साल वारंटी मिल रही है, तो हम बट ऑब्वियसली बात है कि दस साल वारंटी वाले ही प्रोडक्ट परचेज करते हैं नॉर्मली।
तो ये टेंडेंसी होती है। तो ये भी क्या है, प्रमोशन, Consumer Promotion का टेक्निक है। इसी तरीके से आप देखेंगे प्राइजेस, प्राइजेस बहुत सारे Contest होते हैं, Sweepstakes होते हैं, गेम्स होते हैं, जहाँ पे आपको जो है, अ, कुछ ना कुछ मिलता है इन रिटर्न। और उसमें क्या होता है कि आप बट ऑब्वियस बात है कि वहाँ पे अपने प्रमोशन, अपने प्रोडक्ट की डिमांड को बढ़ाते हैं, तो वो भी क्या होता है, Consumer Promotion का टेक्निक होता है। Prizes are offers to the chance to win cash, trips और merchandise as a result of purchasing something. जैसे कहते हैं ना कि आप दीपावली में देखते होंगे कि अगर आप बाइक परचेज करेंगे तो आपको गोल्ड कॉइन फ्री मिलेगा, गोल्ड कॉइन प्राइज मिलेगा, तो that is prizes. अलग अलग Contest होते हैं। एक Contest कॉल होता है for consumer to submit an entry to be examined by a panel of जजेस who will select the best entries. Contest call जैसे कि फोटोग्राफी कंपटीशन हो गया, तो वहाँ पे एडवर्टीजमेंट आ गया कि फोटोग्राफी कंपटीशन हो रहा है, अगर आप अच्छा फोटोग्राफी कर सकते हो तो आप अपनी जो है एंट्रीज भेजिए और आपका अगर चूज़ होता है तो आपको अवार्ड मिलेगा, विन सर्टिफिकेट मिलेगा, फिर प्राइजेस मिलेंगे। तो Contest कॉल इस तरीके से भी आप कर सकते हो। Contest कॉल एक तरीके से ये भी हो गया कि अगर आप एक मार्च महीने में इतने प्रोडक्ट्स परचेज करेंगे तो आपको जो है, अ, फ्री टिप मिल जाएगा, फ्री जो है ट्रिप मिल जाएगा कहीं बाहर का, या फिर इतने पर, कितने परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, या फिर किसी तरीके से भी जो है आप उसको ऑफर्स दे सकते हैं। इसी तरीके से Sweepstakes होता है। Sweepstakes क्या होता है, ask consumer to submit their names in drawing. तो नॉर्मली क्या होता है कि लकी ड्रॉ, लकी ड्रॉ जो आपने सुना है वही चीज़ होता है Sweepstakes. यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि आप जब कोई परचेज करते हैं तो वो आपको कूपन दे देंगे, कूपन देने के बाद बोलेंगे कि आप उसमें अपना नाम वगैरह फिल करके आप एक बॉक्स में डाल दीजिए। फिर उसके बाद लकी ड्रॉ इस तारीख को होगा, उस तारीख में अगर आपको लकी नहीं हुए तो आपको प्राइजेज मिलेंगे। तो ये भी क्या है, प्राइजेस का एक टेक्निक है Sweepstakes. तो वहाँ पे लकी ड्रॉ होता है, तो वहाँ पे आपको अपने नेम को सबमिट करने के लिए बोला जाता है और जब लकी ड्रॉ होता है तो वहाँ पे आपको अगर मिलता है तो आपको प्राइजेस दिए जाते हैं। तो ये कुछ Consumer Promotion के टेक्निक्स है। तो इस वीडियो में आपने देखा कि Trade Promotion और Consumer Promotion. Trade Promotion में हम रिटेलर्स को कैसे प्रमोट करते हैं कि रिटेलर्स हमारे प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा अपने यहाँ पे रखें और कंज्यूमर्स को सेल करें, और Consumer Promotion में हम फोकस करते हैं कि कैसे हम कंज्यूमर को अट्रैक्ट करें कि कंज्यूमर हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट परचेज करो, नए नए कंज्यूमर्स हमारे पास अट्रैक्ट हों। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.